आगामी शिक्षण सत्र प्रारंभ होने के पहले एससी, एसटी और ओबीसी के शत प्रतिशत छात्रों को जाति प्रमाण पत्र जारी किया जाएगा। जाति प्रमाण पत्र के लिए इंदौर जिला प्रशासन विशेष अभियान प्रारंभ करने जा रहा है। सोमवार को समय सीमा बैठक में कलेक्टर इलैया राजा टी ने सभी तहसीलदार और एसडीएम को इसके संबंध में निर्देश दिए।
शिक्षण सत्र प्रारंभ होने के पहले जिला प्रशासन द्वारा जाति प्रमाण पत्र बनाने के लिए विशेष अभियान चलाया जाता था, लेकिन कोरोना महामारी के बाद से यह अभियान बंद है। पिछले दिनों हुई कलेक्टर कमिश्नर कॉन्फ्रेंस के दौरान वरिष्ठ अधिकारियों ने जाति प्रमाण पत्र बनाने के लिए विशेष अभियान प्रारंभ करने के निर्देश दिए थे। निर्देशों के तहत इंदौर जिले में भी जाति प्रमाण पत्र के लिए विशेष अभियान चलाया जाएगा। सोमवार को हुई समय सीमा बैठक में कलेक्टर इलैया राजा टी ने सभी अधिकारियों को निर्देश दिए। अभियान की जानकारी देते हुए बताया कि छात्रों का आवेदन जमा करने के लिए फॉर्मेट बनाया जा रहा है। इस फॉर्मेट पर एक माह तक आवेदन लिए जाएंगे। सभी आवेदन की स्क्रूटनी करने के बाद लगभग ढाई माह में शत प्रतिशत प्रमाण पत्र जारी कर दिए जाएंगे।
एक अभियान है ना कलेक्टर कमिश्नर कॉन्फ्रेंस में डायरेक्शन मिला था, जैसे ना कोविड के दौरान हमारी ना स्कूल्स में specially S C S T students का है ना जाति प्रमाण पत्र बनने का प्रक्रिया है वो थोड़ा है ना नहीं हुआ है। सो वापस हम लोग ना उसको है ना शुरू करने जा रहे हैं। हम कितने भी गवर्नमेंट स्कूल्स और प्राइवेट स्कूल्स हैं उनका नेक्स्ट है ना वन मंथ के अंदर उन बच्चों का S C S T students है, पहले चरण में एस सी एस टी, फिर देन उसके बाद है ना हम ओ बी सी का भी जाएंगे। पूरा फॉर्मेट उनका एप्लीकेशन है ना हम लोग है ना डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे, उसका भर के ना लोकसभा केंद्र के माध्यम से इसमें अलग मॉड्यूल बना वहाँ आ जाए। फिर over the period of next है ना दो ढाई महीने के अंदर है ना हम लोग है ना हंड्रेड परसेंट है ना जाति प्रमाण पत्र बन करके नेक्स्ट सेशन का जब है ना शुरुआत होगा उसके पहले हम लोग है ना जाति प्रमाण पत्र वितरण करने का कार्यक्रम रखें।
पहले चरण में एससी एसटी के छात्रों के प्रमाण पत्र बनाए जाएंगे, दूसरे चरण में ओबीसी के छात्रों को लिया जाएगा। Bureau report, MP news Indore.